हमारा क्वेश्चन है, suppose the ceiling in the previous problem is that of an elevator which is going up with an acceleration of 2 metre per second square, find the elongations. हमें बोला कि हमें हमारे पिछला क्वेश्चन में क्या था कि ये कोई सीलिंग, सीलिंग से एक स्प्रिंग लगा हुआ है और वो दो के जी लगाने पे इलोंगेट हो जाता है, हमें वो इलोंगेशन निकालना था, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करा, वन के जी और उसमें ऐड कर दिया और फिर बताना था कि फर्दर इलोंगेशन क्या थी, ठीक है। अब यहाँ पे वो क्या बोल रहा है, सब कुछ सेम है, बस इस बार क्या है, सीलिंग जो है वो एक एलिवेटर की है, यानी कि ये पूरा सिस्टम जो है ये एक एलिवेटर में है, ठीक है, ये एलिवेटर में है सिस्टम। अब और वो क्या बोल रहा है, एलिवेटर जो है वो एक एक्सेलरेशन से जा रहा है अपवर्ड डायरेक्शन में, कितनी, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर की। अब बताने की इलोंगेशंस कैसे है, मतलब वही जो पिछले क्वेश्चन में इलोंगेशंस निकाली थी वैसे ही निकालना है, ठीक है। इस बार, इस बार क्या करना है, इस बार मैं क्या करता हूँ, अगर मैं इसको बाहर एफ बी डी बना के दिखाऊँ इसका, तो ये दो के जी का टू जी नीचे लगेगा फोर्स और ऊपर स्प्रिंग फोर्स है ना, उसके बाद इस पर एक स्यूडो फोर्स लगेगा। इसको मैं बाहर लेके अगर दिखाऊं तो स्यूडो फोर्स, स्यूडो फोर्स किस तरफ लगेगा, मोशन ऊपर की तरफ हो रहा है और एक्सेलरेशन हो रहा है, यानी कि ऑपोजिट डायरेक्शन में स्यूडो फोर्स लगेगा कितना, टू का, टू एक्सेलरेशन है ना। तो अब इस, इसके लिए मैं अगर, अगर सॉल्व करूं तो कितना आएगा, K X one equals to two G plus four है ना। तो एक्स वन यहाँ से कितना आएगा, two G plus four by K. यहाँ से मैं two into ten plus four upon hundred, यहाँ से मेरा इलोंगेशन कितना आ गया, मेरा इलोंगेशन यहाँ से कितना आया, ये आया ट्वेंटी फोर बाई हंड्रेड, यानी कि ज़ीरो पॉइंट टू फोर मीटर, ठीक है। यहाँ पे मेरा एलोंगेशन आ गया zero point two four metre. अब मैं इस केस की अगर बात करूँ, यहाँ पे अगर मैं इसका एफ बी डी बनाऊँ तो नीचे थ्री जी, इसमें भी स्यूडो फोर्स नीचे एक सिक्स का लगेगा। यहाँ पे सिक्स क्यों लिया मैंने, सॉरी यहाँ पे इधर फोर आएगा, स्यूडो फोर्स हमारा एम ए होता है ना, मास दो का था, एक्सेलरेशन दो का था, यहाँ पे मास तीन का, एक्सेलरेशन दो का, यानी स्यूडो फोर्स छः का लगा, और यहाँ पे एक स्प्रिंग फोर्स, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अगर लिखूँ इसका K X two equals to three G plus six equals to X two equals to three G by three G plus six by K. अब वैल्यूज अगर मैं पुट करूँ तो कितना आएगा, ये thirty plus six by hundred यानी कि zero point three six, zero point three six metre यहाँ पे ये इलोंगेशन आई वन मीटर ऐड करने पे, यानी कि पुराने वाले से, पुराने वाले से कितना ज़्यादा फर्दर इलोंगेशन हुई है, फर्दर इलोंगेशन कितनी हुई है, 0.36 माइनस 0.24 यानी कि 0.12 मीटर्स, ठीक है।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।